मानिये राजमंत्री अभियान के संयूजग अभियान के संस्थापक राजमंत्री श्री अमर्जीत मिश्या जी के दौरा तालियों की गड़गडाहत बहुत कम लग रही है इतनी तो थांक्स मैं अमर्जीत को कौमगी कि मैं तो असायद 25-26 साल से देख रही है कि संस्कुति को जागरी तरखने के लिए इन्होंने इतनी ज़्यादा कोशिश की है और काफी सफल भी हुए है तो बस यहीं के साथ आप लोग आनन्द उठावें सुरेश सुकला जी के गीतों का और आगे आनन्द देख बस धन्यवाद बहुत है काफी सुरेश सितनी ज इन्होंने इन्होंने मीचों मुदाओ जयका है के अट्वशक टिसनी ठहित है करते है क्चक्वंध्ष काफी मुदा रिणी समय क्वर्ण काही जबिताए मेरी जड़े जहां पर थी मैं अपनी जड़ों को भूली नहीं हूँ और मेरी जड़ों की सामने मुझे सम्मान मिल रहा है मैं बहुत आभारी हूँ दन्यवर विधायक है एक बार जोरदार तालियों से स्वागत करें क्योंकि अभी तक बंबं बोल रहा है काशी हम सुनते रहे हैं लेकि जब से मोदी जी प्रधान मंत्री हुए है तब से हिंदुस्तान की बंबं बुरी दुनिया में है इसलिए मैं निवेदन करूँगा कि पहले सदकार हो आधरणी मंत्री महोदेगा एक बार जोरदार तालियों से स्वागत करें उनका हमारे फोटे से लिवेदर पे वे मुंबई आगए मान को डिजर्व करती है ये सब मान ये मंत्री जी की तरफ से रेखा जी का पती और पत्ती दोनों जन मिलकर भारती ये फिल्म संगीत की जो सेवा कर रहे हैं मित्रो ये हम लोगों को हम उससे वाकिफ हैं इसलिए आज रेखा भारत दाजी को हमने निवंत्रित किया वे सहज रूप से साहित्य और संगीत की सेवा करने का काम करती हैं और इसलिए उन्होंने बड़ी सहजदा के साथ हमारे निवेदन को स्विकार किया और काशी से जो विधायक है श्यूपुर के भगवान श्यूप की नगरी काशी और उसने भी श्यूपुर के विधायक हाई अनिल राजवर मुंबई आते हैं हम सब से मिलने के लिए मैं आप सब का मिठाईलाज सिंग जी मुंबई में उंतर भार्दियों का इतिहास लिखा जाएगा तो मिठाईलाज सिंग जी के बिना अधूरा रहेगा और मैं वर्षो पुराना एक गीत है जिसकी चार बंग्दियां मैं पढ़ता हूँ कि अपनी जीले नदियां पर्वत माला कैसे दे देंगे दुनिया भर की रूप सुधा का प्याला कैसे देंगे वैस्कव देवी वाला अमर उजाला कैसे देंगे अवर नात का बोलो पुन शिवाला कैसे दे दे अरे जेलम से मिलने को गंगा का बेचैन किनारा है काश बेर मत मांगो पूरा पाकिस्तान हमारा है और उसको खली बूल करने के लिए मौजुदा सरकार जैसा काम कर रही है आज का दिन कजरी भी सुनिए भांगला भी नाजिये और हिंदुस्तान के पुर्व से पश्चिन को और पश्चिन से पुर्व को उत्तर से दख्शिन को जोडने का एक नया पराक्रम आदरनी प्रण मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने किया है और ग्रिह मंत्री अमिश शाह जी ने किया है हम लोगों ने वल्लब भाई पटेल को नहीं देखा होगा लेकिन आज जब अमिश भाई शाह दोनों सदनों में प्रस्तावरत रहे थे तो मुझे लगा कि सरदार वल्लब भाई पटेल जी इसी तरह के रहे होगे ये पराक्रम जिस तरह का हुआ है मैं आज इस सदन में बादलों को बारिश को शिकस्त देकर सारे पुर्वानुमान को शिकस्त देकर जो लोग यहां उपस्तित हैं उन सब को प्रणाम करता हूँ और बहुत ही आदर और सम्मान के साथ आदरनी अनिल राजभर जी का स्वागत भी करता हूँ सुमिता जी का भी स्वागत करता हूँ कि उन्होंने इतना शानदार कारेक्रम आज हम सब को आज़जीत करके दिखाया है और रेखा भारत दाजी का भी रणी हूँ कि वे इस समारों में आई है मैं सीधे सीधे मंच माई उन्हें इता हूँ आदरनी रिए भारत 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 लगता है कि इस सही रास्ते पे चल रहे हैं सही काम कर रहे हैं तो और अच्छे से और मन से और मेनत करके अपना काम करने की एक हम को प्रेना मलती है बात बात शुक्रिया रेखा जी से गीत नहीं सुनना चाहिए बिल्कुल सुनना चाहिए आप लोग फर्माईश रखी भाई मैं उनका भी और पिसेंस तोर पर मैं कासी के तरफ से और खास तोर पे पुर्वांचर की माटी के तरफ से आदलिया रेखा जी का मैं स्वागत करता हूँ अभिनादन करता हूँ और इस पूरे आयोजन में सहयोग करने वाले सभी सदस्यों का और अपनी लोग संस्क्रिती अपनी पर्मपराओं के प्रती इस तरह से आदर और सम्मान रखने वाले आप सब लोग जो यहां पर उपस्तित है सभी माबर्नों का भी सभी बुजर्गों का भी सभी लोजवानों का भी मैं उत्तर प्रदेश की सरकार के तरफ से आप सभी लोगों का भी नंदर करता हूँ अभी मैं अमरजीत भाई से अपनी शिकायत दर्ज कर रहा हूँ अगर कुछ पहले हमें यह पता होता कि इस तरह का आयोजन है तो निश्चित तोर पर कारिकरम की सुरुवास से लेकर और समापन तक मैं यहां पर बैठना चाहता है लेकिन थोड़ी सी परिशानी है सरजुनिक जीवन में रहने वाले आदमी के पास समय कि थोड़ी अजब हम लोग उतना दूर से आते हैं तो अपना सोचते हैं कि एक एक मिनिट किस तरह से सार्थक बनाएं उसका सद्यपोयोग करें तो थोड़ी ब्यस्तता है जिसके नाते मुझे जाना पड़ेगा नहीं बस एक चीज है कि आगे जब कभी भी मुझे लगता है लेकिन आज तेश ही नहीं बलकि दुनिया के सबसे ताकतवर नेता परमपुझ हमारे देश के यसस्वी प्रधानमंत्री जी के नेतेतु में और निश्चित तौर पर अमरजीत भाई कह रहे थे कि सरदार बल्ल भाई पटेल को हम लोगों ने नहीं देखा है लेकिन हमारे वर्तमान के ग्रह मंत्री और भारती जन्ता पार्टी के रास्टी अध्यक्ष परंसद्धे अमित भाई साह ने जिस मजभूती के साथ देश की परलिया मिंट में आज इतिहास बनाने का काम किया है आज पुरा देश उससो अपने आपको जोड रहा है और गर्व की अन्भू भी कर रहा है पुरे देश में आज उससो जैसा माहोल बना हुआ है मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ कि इस अयतिहासिक शण को भी मसूस करने की जरूरत है और निश्यत तोर पे एक बड़ा संज्योग यहां पर बैठा है मैं इसी उम्मीद के साथ अपनी बात को मैं रुकना चाहता हूँ कि जो आप लोगों का इस तरह से अपनी लोग संस्कृत को बजाने का जो आप लोगों का प्रयास है यह प्रयास आगे भी चलता रहेगा हम सब लोग इसी तरीके से एक दूसरे के साथ बैठ कर और ऐसे उत्सव मनाते रहेंगे मैं एक बार पुना यहां बुलाने के लिए आप लोगों के साथ जोडने के लिए बड़े भाई अमरजीत मिस्रा जी का दिल से अभार प्रकट करते हुए और आधडिया सुमीता जी को इस अच्छे कारिकरम के लिए बढ़ाई देते हुए अपनी बात को मैं रोपता हूँ आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद जैभाद देखिए धुआधार बैटिंग इस देश के स्रद्देग्रिय मंत्री जी राजसभा और लोगसभा में कर रहे हैं मैं नहीं समझता हूँ कि इस पर बहुत कुछ विस्तार से आज अभी बोला जाए कल लोगसभा में एतिहासिक फैसला होगा इतना जरूर कह सकते हैं कि पूरे देश में आज एक उत्सव का माहौल बन गया है आज देश ही नहीं दुनिया इस बात को स्विकार कर रही है कि कश्मीर आज पूरी तरीके से आजाद हो गया है जैसे देश के अन्न हिस्से विकास के पत पर अगरसर हैं उसी तरीके से कल के बाद कश्मीर भी देश के अन्न हिस्सों के साथ कदम से कदम मिलाकर विकास के रास्ते पर तेजी से दौड़ेगा और पूरे देश के देश को आगे बढ़ाने में अपनी महत्पूर भूमिका को निभाने का काम करेगा विल्कुल मैंने अमर्जीत मिस्रा जी को भी आद्रिया सुमीता जी को भी यहां आई देश की मशहूर कलाकार आद्रिया रेखा जी को भी और इस आयोजन करने वाले एक एक जो सदर्स हैं उस कमेटी के जो मेंबर हैं सबको हमने बढ़ाई दिया और निशित तोर पे बड़ी बात है कि हजार किलोमीटर दूर आकर अपनी माटी की पहचान अपनी लोक संस्कृति अपनी परंपराओं का इस तरह से प्रसार करने का जो प्रयास हो रहा है उस प्रयास का हम दिल से स्वागत करते हैं अभी नंदन करते हैं अपनी प्रवांचाल के भारी संख्या में लोग आए हैं जो कजरी प्रयास होती है और जो लोग समाज सेवा में पहले से लगी हैं उनका मनोबल वढ़ता है प्रवांचाल वासियों के लिए अपने बनारस, मिरजापूर, सोनभद, गाजेपूर, भदोही, पूरे पुर्वांचाल, पूरे उत्तर प्रदेश, आधा, पश्यम, बिहार सभी लोगों से मैं इतना कहना चाहता हूँ कि हमारी ये परंपरा की थाती है, इसको जिन्दा रखना हम लोगों का दाईत तो बनता है और इसी तरीके के आयोजन हम लोगों को आगे भी करते रहने चाहिए बहुत बहुत जन्नेवाद कि जय वंडे बातरम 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 बोधी है तो मुमकिन है मुमकिन है मुमकिन है पर नहीं दो भी जो यह जोड़ा इस आप में आप दूर जोड़ें देंगे अज़ेश को पो भूआ जोगिए जोड़ा पर अब्रों आप आप ने अपने फ्रीक में अगए फिडियागे तो एक तो श्रावन के महिने में और भी सुमवार के दिन में कजरी महोज सव का जो आईजोन यहां पर हुआ है एक तो अभियान संस्ता और महाराना प्रताप सेवा मंडल यह जो संस्ता है वो बधाई के पात्र है आज मुंबई जैसे शहर में एक तो लोगों का मनोरंजन का नज को एक होते हुए भी एक दूसरे के साथ बात नहीं करते हुए आपका दूरदर्शन देखते रहते हैं लेकिन अपनी मिट्टी की खुश्बूम और अपने गाव की याद और अपने गाव की संस्कृति इस माया नगरी में आकर वो सुनने का और उसका अनुभव करने का जो काम इन दो संस्ताओं ने किया है और हमारे उत्तर भारत के सभी भाई बहन इस कारेकरम में जोर शोर से आकर यहाँ पर सम्मिलित हुए मैं मानता हूँ उनकी भीड़ी इस कारेकरम को यशश्वी का सर्टिफिकेट डे रही हैं अपने गाव की मिठी-मिठी खुश्बू भी भाईचाने के लिए उन कारेकरताओं का बड़ा योगदान है जिन्नों ने ये महनत करके अपने उत्तर भारतियों सभी परिवारों को एक छट के नीचे यहाँ पर हर साल लाते हैं मैं कामना करता हूँ इस कजरी मोहत्ताओं के साथ साथ आप उन में भाईचारा बढ़ाने का जो अच्छा पवित्र काम कर रहें आगे भी करें और हमारी तरफ से जो कुछ योगदान रहे तो हमें भी अगले साल से आप इस आयोजन में अपना हिस्सा समझ कर हमें भी इस कारेकरम की योगदान में सहबागी कर लें आज का दिन एक अईतियासिक दिन है आज के इस वोटिंग बूत पर नहीं जाती और सही पार्टी को चुनकर नहीं देती तो आज का ये सुवर्ण अक्षर से लिखा हुआ दिन शायद हमको और कुछ साल लगते थे लेकिन हमारी भारत की जनता ने एक ठोस निर्णाय लेकर जो मजबूत सरकार दी उसका नचीजा ये है कि आज 70 साल से जो प्रलम भित 370 धारा थी आज निकल गई और अपने भारत के कश्मीर को एक मानो आजाद ही मिल गई आज इस कश्री के महस्व में हम सब भारत वाजी खूश होकर अपने भारत माता का जयकार करें और फिर से एक बार इन गोनों संस्ताओं को मैं भारती जनता पार्टी की ओर से बहुत-बहुत शुबगामनाई देता हूँ आगे भी आप ऐसे ही सांस्कूतिक कारिय करते रहें और लोगों को जोड़ते रहें भारत माता की जए सारे लोग मिठाईया बाट करके उनकुस्या मना रहे हैं जो कास्मीर में आज हमारे केंस सरकार ने निर्ड़े लिया हम लोग इस भागिसाली हैं कि जो इस चीज को देखने को सामने पा रहे हैं पीछे हमारे जो बंसा जाएंगे वो लोग भी याद करेंगी सिदिहास को जो आज सबसे बड़ा एक रहासी गिन है कजरी का आयोजन तो हर वर्ष होता है और ये कई वर्षों से बुदा रहा है लेकिन इस कजरी के मोहत्सों के आज की बाती कुछ अलग है क्योंकि एक काशी के से लड़के चुनाव लड़के और देश के प्रधानमंत्री बनके और उन्होंने आज के दिन कश्मीर को विजय बनाया है जब देश भारत हमारा विजय हुआ था तब तो हम देखने के लिए हम पर नहीं उपस्तित थे लेकिन आज काश्मीर जब आजाद हुआ है तो चरूर हम उस दरश्य को देख रहा है पूरा भारत खुशी से जूब रहा है और इस कजरी के महत्सों में मैं यही संदेश देना चाहूँगी कि यह कजरी हमारे देश के लिए बहुत शुब है क्योंकि हम आज के दिन बहुत सारी मनों कामनाय करते हैं बहुत सारी मिल के गाने गाते हैं और बहुत सारी शुब संकेर भी देते हैं ताकि हमारा देश हमारा सुरक्षित हो उन्नत की तरफ है